दोस्तों, फिर से लेके आई हूँ आप लोग के लिए एक से बढ़ के kitchen hacks. तो रोज के कामों को आसान बनाने के साथ साथ ढेर सारे पैसे के भी करेंगे बचत। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहला हैक है यहाँ पे यूनिफॉर्म को लेकर के, बच्चे के जो स्कूल का ड्रेस होता है ना, उसे जब भी हम धोते हैं ना तो उसे प्रेस करना ज़रूरी होता है। लेकिन कभी कभार हमारे क्या होता है ना कि प्रेस ही ख़राब हो जाता है, जिसके कारण बच्चे के जो है ना ड्रेस हम ऐसे ही छोड़ देते हैं और फिर बच्चे अगर ऐसे ही ड्रेस पहन के जाएंगे तो स्कूल में पक्का डांट सुनेंगे। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि जो शर्ट का बटन होता है ना, तो शर्ट का ऊपर वाला और नीचे वाला जो बटन होता है उसे आपको लगा देना है और इस तरीके से जो है ना आपको फोल्ड कर देना है। अब फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है कि ये तो हो गया शर्ट फोल्ड। जैसे हम लोग प्रेस करके फोल्ड करते हैं ना, सेम वैसे ही आपको करना है। और सेम जो पैंट होता है नीचे का, उसे भी आपको ऐसे ही करना है जैसे कि हम लोग प्रेस करते समय फोल्ड करते हैं, मतलब मोड़ते हैं। एक क्रीच होता है ना, वो क्रीच आपको बैठाना है। तो इस तरीके से जो करने के बाद आपको क्या करना है कि इसके ऊपर जो है ना कोई सा भी भारी सामान रख सकते हैं। आप चाहें तो गद्दे के नीचे भी रख सकते हैं या फिर इस पे भारी पिल्लो जो होता है वजन वाला, उसे भी रख सकते हैं और उस पे आप रात भर इस तरीके से सो सकते हैं। इससे क्या होगा कि जैसे आप फोल्ड करके रखे हैं ना, तो वैसे बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा और प्रेस का बिल्कुल काम करेगा। तो अगला टिप्स यहाँ पे देख लेते हैं। जब भी हम लोग ना जल्दी में साफ़ सफाई कर लेते हैं और फिर क्या होता है कि हमें ना दोबारे से रोटी बनाना होता है, तो रोटी बनाने के बाद क्या होता है ना कि इस तरीके से जब हम बेलते हैं तो आटा नीचे नीचे गिर जाता है, जिससे कि ना बहुत ही ज़्यादा हम लोग इरिटेट हो जाते हैं कि भाई अभी अभी मैंने साफ़ सफाई किए और इस तरीके से गंदा हो गया। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि गंदा ना हो, आपको लेना है एक बड़ा सा थाल, जो कि आपके चकले से थोड़ा सा भी बड़ा रहेगा तो चलेगा। थाल में क्या करना है कि आपको चकला रखना है और इस तरीके से आपको रोटी बेलना है। अब इससे क्या होगा कि जो भी आटा होगा, मतलब परथन जो हम बोलते हैं, वो आपके थाली में ही गिरेगा और आपका काउंटर टॉप जो है ना वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो है ना कमाल के टिप्स दोस्तों, इस तरीके से आप जो है ना अपने किचन को क्लीन रख सकते हैं। अगला टिप्स देख लेते हैं यहाँ पे आटे को गूंथने को लेकर के। जब भी हम लोग आटा गूंथते हैं, आटा लगाते हैं और हमारे फिंगर में रिंग होता है, तो वो क्या होता है ना कि पूरा का पूरा जो है ना आटा लग जाता है रिंग में। और ऐसा हम लोग करते हैं कभी कि आटा लगाते समय रिंग को निकाल करके एक साइड रख देते हैं और कभी कभार हम लोग का गोल्ड का होता है, सिल्वर का होता है, तो खोने का भी डर रहता है। तो उस समय आपको क्या ऐसा करना है कि बिल्कुल भी ना खोने के डर बना रहे। तो जो भी आपको इस तरीके के सॉफ्ट वाला ज्वेलरी बैग मिलता है ना ज्वेलरी शॉप से, उसे आपको यूज करना है डबल टेप के साथ। देखिए डबल टेप जो आता है ना मार्केट में आसानी से आ जाता है, दस रुपये के मिलता है। तो इस तरीके से थोड़ा सा एक चौड़ा जो है यहाँ पे काट लेना है इस तरीके से, और ऐसे करके आपको ना पर्स में चिपकाना है। और ऊपर का जो इसमें परत लगा हुआ है टेप का, वो भी आपको हटा देना है, ताकि इधर से भी जो है ना गोंद इसका दिखने लग जाए। और इस तरीके से आपको अपने किचन में कहीं पर भी हैंग कर देना है, चिपका देना है। और जब भी आप आटा लगाएं तो इस तरीके से अपने फिंगर में से जो है ना निकाल करके अपने रिंग को आप इजीली इसमें रख सकते हैं। अगर आप रिंग पहनना भूल भी जाते हैं तो खोने का डर बिल्कुल भी नहीं रहेगा और जब भी आपको याद आए तो आप आराम से निकालिए और पहन लीजिए। अगला टिप्स है यहाँ पे देख लेते हैं इस तरीके से रायते को लेकर के। देखिए काफ़ी लोग बोलते हैं ना कि हम लौकी के रायता बनाते हैं तो मेरा ना बिल्कुल भी रायता अच्छा नहीं लगता है और तुरंत के तुरंत हम इंस्टेंट नहीं खा सकते हैं। तो आप लोग क्यों ऐसा होता है वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए जब भी आप रायते के लिए उबालिए ना जैसे लौकी, तो उसी समय आप क्या कीजिए कि गरम गरम में ही ना मसाला डाल दीजिएगा। जो हम लोग मसाला डालते हैं बाद में, काफ़ी लोग जो है ना बाद में मसाला डालते हैं ठंडा लौकी होने के बाद, लेकिन नहीं, पूरा गर्म रहेगा वैसे ही आपको मसाला डाल देना है ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। और उसके बाद जब पूरा ठंडा हो जाएगा लौकी तब आपको छाछ या दही डालना है। अगला टिप्स है यहाँ पे देखिए इस तरीके के जो है ना घिया के छिलके को लेकर के, लौकी के तो सब्जी हम लोग बना लेते हैं, रायता बना लेते हैं, लेकिन जो इसके छिलके हैं ना, इसके छिलके के हम लोग यूज सही नहीं कर पाते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी। देखिए जब भी आपके पेट में जलन हो या फिर पेट में गुड़गुड़ हो या फिर कोई सा भी ऐसी प्रॉब्लम हो, जैसे कि पेट की गर्मी से मुंह में छाले हो जाते हैं और दाने होते हैं, फोड़े फुंसियाँ होने लग जाते हैं, तो आपको क्या करना है कि जब भी आप मतलब कि लौकी लेके आए ना और उसके छिलका उतारे तो इस तरीके से जो है आप अपने पेट पे इस तरीके से आप रखिएगा। इससे क्या होगा कि आपके पेट की जो भी गर्मी होगा ना वो बाहर हट जाएगा और इतना ज़्यादा ठंडक लगता है कि आप खुद ही फील कर सकते हैं। लगा करके आप लोग यूज कीजिएगा, उसके बाद बताइएगा कि आपको कैसा लगा। क्योंकि हमारे तरफ तो जो है ना ये मतलब दादी नानी के समय से ही चलते आ रहा है, तो मैंने सोचा आप लोग के साथ ये टिप्स जो है मैं शेयर कर दूँ, क्योंकि मैं ना यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा सर्च करी थी लेकिन मुझे ना नहीं दिख पाया। तो मैंने सोचा चलो अपना जो मेरा मतलब पर्सनल जो टिप्स है वो मैं आप लोग तक शेयर करूँ। देखिए बच्चे को ना ज़्यादातर गर्मियों में पेट ख़राब हो जाता है, पेट गर्म हो जाता है, तो बच्चे के भी कर सकते हैं, बड़े के भी, बूढ़े को भी, मतलब जिसके भी पेट में गर्मी हो गई है ना उसे करिए। और एक घंटे के लिए आप इसी तरीके से छोड़ दीजिए। अगर लगे कि सूख गया है, ठंडक कम हो गया है, तो आप कोई गिल्ला कपड़ा ले करके और इस पे ऊपर से आप हल्का सा कॉटन का कपड़ा डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि फिर से वही ठंडक बना रहेगा। जैसा कि आप लोग को पता है कि लौकी बिल्कुल ठंडा रहता है, लौकी खाना काफ़ी ज़्यादा हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। और वहीं अगर हम लौकी के जो छिलका है इसे यूज करते हैं तो ये भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारे बॉडी के लिए। तो दोस्तों आज के वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना।